हेलो फोर्टी टू, अभिवादन आपका xzimer के नए वीडियो एपिसोड में। दूसरे भाग के इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि कौन से डिवाइस हैं जो रोकेंगे खर्राटों को, क्या सर्जरी से खर्राटे खत्म किए जा सकते हैं और खर्राटों से जुड़े मिथ और फैक्ट। पहले पार्ट के वीडियो में आपने जाना कि क्या होते हैं खर्राटे और ये क्यों आते हैं, खर्राटों के दुष्प्रभाव और खर्राटों को कंट्रोल कैसे किया जाए और बच्चों में खर्राटे आने की क्या हो सकती हैं वजहें और खर्राटों से निजात पाने के लिए कौन-कौन से टेस्ट कराए जाने चाहिए या कौन-कौन से टेस्ट होते हैं। अगर आपने हमारे पहले पार्ट का वीडियो नहीं देखा है तो इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिसे आप दूसरे पार्ट के वीडियो को अच्छी तरह समझने के लिए देख सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, प्रेस कीजिए बेल आइकॉन, जिससे आपको मिलते रहें स्वास्थ्यवर्धक वीडियोस के अपडेट लगातार। आपका यह सब्सक्रिप्शन पूरी तरीके से मुफ्त है, इसके लिए आपको किसी को भी कोई भुगतान नहीं करना होता। और आइए अब बात करते हैं कि कौन से डिवाइस ऐसे हैं जो खर्राटों को रोकेंगे। डॉक्टर अगर खर्राटों की समस्या को गंभीर बताते हैं तो पीड़ित व्यक्ति कुछ एंटी snoring डिवाइस का इस्तेमाल कर सकता है ताकि खर्राटों को रोका जा सके। और इस श्रृंखला में जो सबसे पहला डिवाइस है उसे सी पी ए पी कहते हैं। यह डिवाइस ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया से पीड़ित व्यक्ति को continuous positive airway pressure machine की मदद से राहत देता है। यह एक तरीके का मास्क होता है। यह नाक और मुंह दोनों को कवर कर लेता है। इससे व्यक्ति सोते समय आसानी से सांस ले सकता है। सी पैप गले में हवा के प्रेशर को बढ़ा देता है ताकि सांस लेते समय सांस की नली बिल्कुल न सिकुड़े। इस मशीन को घर पर ही रोजाना आसानी से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरी मशीन है मैड यानी मैंडिबुलर एडवांस डिवाइस। यह डिवाइस मुंह में लगने वाली मशीन है जिससे सांस के साथ आने वाली कर्कश आवाज़ों को बंद किया जा सकता है। इस डिवाइस की सलाह अक्सर डॉक्टर उन लोगों को देते हैं जिनके नीचे का जबड़ा छोटा होता है। यह डिवाइस व्यक्ति के जबड़े के साइज का बनाया जाता है। सोते समय इसे मुंह में लगा लेने से सांस लेने वाली नली में कोई रुकावट नहीं रहती और आसानी से सांस आती जाती है। इसे लगाकर सोना इतना आसान नहीं होता। इसमें लगे स्क्रू जबड़े को कस देते हैं, जिससे कई बार यह काफी दर्द भरा हो सकता है। और एक बात आपको ध्यान रखनी है कि बिना डॉक्टर की सलाह के इनका इस्तेमाल ना करें। इन डिवाइस से एपनिया और खर्राटों को खत्म नहीं किया जा सकता, केवल रोका जा सकता है ताकि इससे होने वाली बीमारियों से बचा जा सके। और आइए अब बात करते हैं खर्राटों की सर्जरी के बारे में कि क्या सर्जरी से खर्राटे खत्म हो सकते हैं। समस्या गंभीर होने पर सर्जरी के ऑप्शन के बारे में सोचा जा सकता है।
इससे snoring की समस्या को जड़ से खत्म किया जा सकता है। तालू, टॉन्सिल, नाक का मांस आदि बढ़े होने पर सर्जरी से सही किया जाता है। जीभ मोटी होने पर भी उसकी सर्जरी करके पतला किया जा सकता है। हर सर्जरी का खर्च अलग अलग आता है और आजकल रेडियो फ्रिक्वेंसी तकनीक की सलाह से ये सर्जरी की जाती है। आइए अब बात करते हैं खर्राटों संबंधी कुछ मिथ और फैक्ट के बारे में। खर्राटों को लेकर अक्सर लोगों में तमाम भ्रम होते हैं। ये भ्रम उनकी बीमारी को बढ़ाने में सहायक होते हैं और ऐसे ही कुछ मिथ हैं, जैसे खर्राटे गहरी नींद और थकान की वजह से आते हैं, जबकि यह सत्य नहीं है। यह सबसे बड़ा भ्रम है कि खर्राटे थकान की वजह से आते हैं। खर्राटे आने का कारण सांस की नली में रुकावट होना होता है, ना कि थकान है। और बहुत से लोगों में यह एक मिथ है कि खर्राटों की समस्या अनुवांशिक होती है। और फैक्ट ये है कि अगर किसी को खर्राटे की समस्या है और वह सर्जरी करवाकर उसे ख़त्म कर देता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि उसके बच्चे को यह परेशानी नहीं होती। खर्राटों में फैमिली हिस्ट्री काफ़ी अहम होती है। और अगला मिथ है कि खर्राटे लेने से कोई बुरा असर नहीं पड़ता। जैसा कि हमने पहले पार्ट के वीडियो में ही आपको बताया है कि खर्राटे कई गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं का कारण होते हैं, तो इसलिए आप अपने मन से यह भ्रम निकाल दें कि खर्राटे से शरीर पर कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ता। इसके अलावा एक और भ्रम है लोगों को कि बढ़ती उम्र के साथ खर्राटे शुरू होते हैं, जबकि इस बात का कोई प्रमाण नहीं है कि उम्र बढ़ने के साथ खर्राटे शुरू होते हैं। बहुत से बच्चों को भी खर्राटे आते हैं। एक और भ्रम है लोगों में कि साइनस की वजह से खर्राटे आते हैं, तो फैक्ट यह है कि साइनस और खर्राटों का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। अगर किसी को साइनस है और वह खर्राटे भी लेता है तो यह कहना गलत होगा कि साइनस की वजह से खर्राटे आते हैं। साइनस नाक के आसपास खाली जगह में होता है, जबकि खर्राटे की अलग वजह हो सकती है। और अगला मिथ है कि खर्राटों में घरेलू इलाज बहुत सहायक हो सकते हैं। तो फैक्ट यह है कि सोते समय सर को ऊंचा करके सोएं। अगर आप तकिए का इस्तेमाल नहीं करते तो किसी चादर या कपड़े की दो तीन फोल्ड करके सर के नीचे रखें। नहाने के बाद और सोने से पहले नाक में सरसों के तेल की दो तीन बूंद डाल लें, इससे खर्राटों को रोका जा सकता है। और अगर खर्राटे आने का कारण मोटापा है तो रोज पंद्रह मिनट अनुलोम विलोम प्राणायाम करें। अगर सांस के रास्ते किसी तरह की कोई परेशानी है तो उसके लिए रोज दो मिनट कपालभाति करें, इससे सांस का रास्ता टाइट होगा। और अगर नाक का मांस बढ़ा हुआ है तो यह काफ़ी मददगार साबित हो सकता है।
अगर खर्राटे आने का कारण जीभ का मोटा होना है तो उसके लिए भी आप अपनी जीभ को टंग क्लीनर से साफ करें। इसके बाद जीभ पर थोड़ा सा घी लगाकर जीभ को मरोड़ना जैसी एक्सरसाइज कर सकते हैं। ऐसा रोजाना करने से जीभ पतली हो जाएगी। और अगर बच्चों के टॉन्सिल बढ़ जाते हैं तो इसके लिए गर्म पानी और नमक के गरारे करना बेहतर ऑप्शन है। अगर बच्चा ज़्यादा छोटा है तो कपड़े की पोटली बनाकर उसके गले के बाहर सिकाई कर सकते हैं। साथ ही बच्चे को मधुरिष्ट चूर्ण शहद में मिलाकर सुबह शाम भी दे सकते हैं। पाँच साल तक के बच्चे को आधा चम्मच चूर्ण और इतनी मात्रा में ही शहद मिलाकर दें और दस से बारह साल के बच्चों को आधा से एक चम्मच चूर्ण और इतनी ही मात्रा में शहद मिलाकर दें। तो आज के वीडियो में बस यहीं तक, और हमें उम्मीद है कि खर्राटों से निपटने के लिए हमारा यह प्रयास आपको मददगार साबित होगा। और अगर इस विषय से संबंधित आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करेंगे।
और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और आपको लगता हो कि यह जानकारी किसी के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है तो आप इस वीडियो को अपने सोशल नेटवर्क जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के माध्यम से शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। यह सब्सक्रिप्शन पूरी तरीके से मुफ्त है। धन्यवाद।